नमस्कार, मैं संजय सनम यूट्यूब के सभी व्यूअर्स का हृदय से अभिवादन करता हूँ। कटक में बारिश के कहर का वीडियो तो आपने देखा, लेकिन उस बारिश के कहर के बाद इंसानियत का जज्बा लिए सामाजिक सेवा का जो दृश्य वो हम आपको आज दिखा रहे हैं। कटक की विभिन्न सामाजिक संस्थाएँ, चाहे वो CUTTACK MARWARI MAHILA SAMITI हो, चाहे वो जैन माता समिति हो, चाहे वो आरएसएस हो, चाहे वो अन्य अन्य संस्थाएँ हों जिसमें लायंस क्लब भी की उपस्थिति भी थी सामूहिक रूप से, इन सब संस्थाओं ने सामूहिक रूप से जुड़ करके एक दूसरे से हाथ मिलाते हुए वहाँ तक पहुँचने की कोशिश की जहाँ नीची बस्तियों में पानी बहुत अधिक भर जाने से लोगों को दिक्कत हो रही थी। वहाँ तक राहत सामग्री पहुँचाने की इनकी कोशिश वाकई में काबिल तारीफ है। मारवाड़ी महिला समिति की तरफ से प्रतिभा जी के नेतृत्व में संतोष चौधरी जी, अर्चना चौधरी जी, रमा बजाज जी, रितु मोड़ा जी, मंजू अग्रवाल जी, मीरा अग्रवाल जी की विशेष सक्रियता थी। इनके साथ और भी महिलाएँ तादाद में उपस्थित थी। उसी प्रकार आरएसएस यानी राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ भी ज़बरदस्त तरीके से सामाजिक सेवा में उतरा, जो कि उनकी पहचान है। इसमें चितरंजन महंती जी के साथ तपन कर, हर्षा साहू, शांतिलाल जी लोढ़ा, ये आरएसएस के स्वयंसेवक के रूप में इन्होंने अपनी सेवा दी। इनके साथ श्री सुरेश शर्मा जी की भी सक्रियता रही। कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि आपत्ति विपत्ति ये कुदरत की बात होती है कि कुदरत कब कहर बरपाती है और कुदरत कब खुशियों की लहर देती है पता नहीं चलता। लेकिन जब कुदरत विपत्ति देती है यानी प्रतिकूलता देती है, वो सुनामी के रूप में या तूफान के रूप में या बाढ़ के रूप में या जल प्रलय के रूप में, किसी भी रूप में, उस वक्त सामाजिक सेवा संस्थाओं का जो दायित्व होता है वो दायित्व कटक की धरती पर साफ दिखा। बहुत अच्छा लगा जब मातृशक्ति यानी नारी शक्ति वो खुद अपने घर से इन विषम हालातों में निकली और राहत सामग्री का सामान लेकर के निकली। और उसके बाद धार्मिक संस्थाएँ, जिन माताजी समिति, इन लोगों ने, स्वयंसेवी संस्थाओं ने, स्वयंसेवक संघ ने, इन सब लोगों ने एकजुट होकर के कुदरत की विपत्ति पर मानवीयता के जज्बे का जो जवाब दिया वो काबिले तारीफ है। ये लोग नीची बस्तियों में पहुँचे जहाँ पर पानी बहुत अधिक मात्रा में पहुँच गया था, उनके लिए राहत सामग्री की आवश्यकता थी। अभी भी ये कहा जा रहा है कि निम्न दबाव बना हुआ है, कटक में बारिश फिर हो सकती है, इसलिए कटकवासी सावधान रहें, सतर्कता बरतें। शुभकामनाओं के साथ। बहुत।